एहनिस सहज सुभाई दर्शन परस्य गुरू के जनमों मरण दुख जाओ सतनाम सिरीवाहे गुरू साहिब जी सोरठ महला पंजवा कार पहला तेतु के एक ओ अंकार सत गुर परसाद किस हो जाची किस आरादी जान सब को कीता हो सी जो जो दी सै वड़ा वडेरा सो सोखा कूरल सी निरपाओ निरंकार पाव खंडना साब सोख नवनेद देसी किस हो जाची किस आरादी जान सब को कीता हो सी जो जो दी सै वड़ा वडेरा सो सोखा कूरल सी निरपाओ निरंकार पाव खंडना साब सोख नवनेद देसी हार जीयो तेरी दाती राजा मान सुबपडा क्या साला ही क्या तिसका मोह ताजा रहाओ जिन हारते आया साब किश तिसका तिसकी पूख गवाई ऐसा तान दिया सुख दाते ने खुटना कब ही जाई अनंद पया सुख सहज समाने सात गुर मेल मेलाई मन नाम जाप नाम आराद अन देन नाम वखानी उपदेश सोन साद संतन का साब चूकी कान जमानी जिन काव किरपाल हुआ प्रभ मेरा से लागे गुर की बानी कीमत कौन करै प्रभ तेरी तू सरब जियां दै आला साब किश कीता तेरा वरत है क्या हम बाल गुपाला राख ले हो नानक जान तुमरा जियों पिता पूत के रपाला कीमत कौन करै प्रभ तेरी तू सरब जियां दै आला साब किश कीता तेरा वरत है क्या हम बाल गुपाला राख ले हो नानक जान तुमरा जियों पिता पूत के रपाला वाहे गुरू जी का खाल सा वाहे गुरू जी की हते गुरू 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 प्यारी साथ संगत जी ओ गुरू की कथा अरम करिये आशीश बक्षो फते परवान करो वाहे गुरू जी का खाल सा वाहे गुरू जी की फते मूल शबद दी व्याख्या अब जी दे सामने रखां उस्तों पहला एक ख्याल एक विचार मनुखदे को जीड़ी पुख है और जीड़ी प्यास है एक जमांत रुई है बच्चे दो जनम होया प्यास लगी है बच्चे दो जनम होया पुख लगी है मां कैड़न दी है बच्चे नो पुख लगी है एक बालक जमें जमें श्याना होया वड़ा होया ते जीड़ी पुख से एक मंगते खड़ी हो गई और इसने मंगणा शुरू कीता ते सबतों पहला मंगणा शुरू कीता अपने ब्रातों अपनी पैनतों कि तेरे कोल जो कुछ भी है थोड़ा जयसा मैंनो भी दे देविच मैं भी खाना है कदे मां तो मंगदा है कदे पिता तो मंगदा है कदे भेन तो मंगदा है कदे ब्रा तो मंगदा है फिर कदे मित्रा तो मंगदा है कदे पड़ोसी तो मंगदा है मंगदियां मंगदियां एक पड़ाव ऐसा है कि जदों ओदी मंग पूरी नहीं होई ते फिर उसने चोरी करना अर्म कर देता है क्योंकि मंगन नाल गल नहीं बढ़नी ते फिर चोरी ही ठीक है फिर चोरी कर दा है चोरी कर दियां कर दियां जद ओधी लोड पूरी नहीं होई ते फिर ओधा तल किदरे हो रोड़ा हो जान दा है ते फिर चोरी दी थां ओ लुट मार करदा है डगेती डालदा है और इस तरह ओखो के लिए आंदा है और उसे तरह वो दा सारा जीवन तब हो जानदा है ते अपनी मंजिल ही पुल जानदा है मैं क्यों आया रूह है जब ही ते क्योंकि अक्सर एक गल करदे से संसेंग दी मश्कीन के धार्मिक काउन है जिड़ा रोज पाठ करदा है ओ धार्मिक है विस्ता की माफ नई नई धार्मिक मनुख हो है जिसनों अपने मंजिल दी ख़वर है ते मैं रूहे जमी ते क्यों आया हाँ एदा मकसद की है एदा कारण की है जिसनों मंजिल दी समझ है वो मनुख धार्मिक है वो मनुख एक दिन मंजिले मकसूद ते पाऊं जानदा है लेकिन मंगदियां मंगदियां फिर चोरी ते पाउं जानदा है चोरी कर दियां कर दियां लुट मार ते पाउं जानदा है और जीवन तबाह हो जानदा है तबाह हो जानदा है इस दूहे जमीते जितने भी रैबर आए उना दा एको ही मूल कारण सी एको ही और मूल कारण एसी के बटकदे होई मनुखनों क्योंना दिशा विखाई जाए अपने मंजिल ते पाउंच जाए ते आवा गवन वदा खातम हो जागे मूल शब्द दा पाठ अपजी ने गुर्मक प्यारे रंजीर सिंग जी जी मबारक रसना चोंशरवन कीता बहुत अजीज प्यारे मिट बोलडे तिन्यमरता दा सबाव गुरु रैमुद करे 608 अंगते जो धन गुरु अर्जन देव साहिव दे बोलने पन ओ लड़ी वार मैं आवजी दे सामने रखा सतनाम सिरीवाहे गुरु साहिब जी सोरठ महला पंजवा कार पहला तेतो के एक ओ अंकार सत गुरु परसाद ए इलाही कलाम धन गुरु अर्जन देव साहिव दा सोरठ राग है ते घर पहला क्योंकि धन गुरु ग्रंज साहिब देविच सतारा घर तक दा जिकर कीता है ए प्रकार ने के सोरठ राग गावना है पर किस घर विच गावना है तो साहिब हिदायत कर देने पहले घर विच गावना है और इदे जो पद हन जिदे विच साहिब ने किया तित के तिन तिन तुकदा एक पद है ते फिर उस तों पहला मंगला चरण इसनो थोड़ा गराई नाल समझना कि लिखारियां दी दुनिया विच एक आम नियम है कि कुछ लिखना होवे तो बंदना करनी बेंदी है ये लिखारी दी दुनिया दा एक नियम है पर बंदना किस दी केंदे ने कोई बंदना करदा है सर्सवती दी कोई बंदना करदा है गणेश दी कारण की है तो किसे ने कह दिता के गणेश जी रिदियां सिदियां निदियां दे मालक ने ते सर्सवती विद्यादाइत्री है इना दा ही इना ने बंदना दे बोल इना दे पिरती अरदास दे बेंती की थी रैबरी पुरुशा दी शरंखला विच जिदा गुरु नानम साहे माराज आए अब जी कहना लगे मनुख दी लोड की है विद्या ते रिद्या से दिया जी विद्या मनुख नो मिल सकदी है सरस्वतीतों और रिद्या से दिया मनुख नो मिल सकदी है गणेश जीतों तो फिर परमातमा दी लोड की है पिर कोई लोडने परमात्मा दी और इननू कौन दसे के विधियां सिधियां दा मालक भी परमात्मा है और विधियां दा मालक भी परमात्मा है तो गुरुनानुक साहे माराजी ने मंगला चरन सरस्वती दा नहीं कीता गणेस चीदा नहीं कीता गुस्ता की माफ गुरु नानक ने बंदना कीती निरंकार दी एक दी मंगलाचर्ण कीता एक दा जो मंगलाचर्ण जब बानी दावी है दन गुरु ग्रेंसा मराजी दावी है जिसनु अब जी मूल मंतर भी कहन देओ एक ओँकार सत नाम करताव पुरुख निरबाव निरवैर अकाल मूरत अजोनी से भं गुरु परसाथ इस मूल मंतर नो वखरी वखरे तरीके नाड गुरु ग्रेंसा मिच दर्ज कीता है ते अजदा जो मूल पाठ है एक ओँकार सत गुरु परसाथ तोड़ा बरीक बुद्धी नाल समझे न हिंदुस्तान देविच एक धारना वने वाईए विशेश करके साड़े मुल्क देविच भारत वर्शिविच कि स्रिष्टी नू बणाउन वाला ब्रह्मा है स्रिष्टी नू रिजक देन वाला विश्णोजी माराज है और स्रिष्टी नू तबाग करन वाला शिवजी माराज शंकर जी ने ये साड़े मुल्क देविच दारना बने होई है गुरुनानुक साहिब माराज कैन लगे ऐसा कारण की है कि बणाउन वाला वखरा मारन वाला वखरा रोटी देन वाला वखरा इदा कारण की है गुरुनानुक साहिब जिने सवाल खड़ा करता ते फिर विदवान पुरिशा ने जबाब दिता कि जो मा बच्चे नू जनम दे सकदी है वो मार नहीं सकदी है उदे विच ममता है फिर मा जनम देन दी है मा मार नहीं सकदी फिर मार नहीं सकदी फिर मारन वाला कोई होर चाईदा है दूजा तीजा चौथा पंजबा ते जिसने स्रिष्टी बनाई है वो फिर स्रिष्टी नू मार दा नहीं है मारन वाला देवता दूजा है रिजक देन वाला देवता दूज आए गुरु नानुक साय माराज ने किया नहीं ऐसा नहीं एक ही जनम दाता है एक ही प्रले दाता है और एक ही मिटाउन वाला है एक तों ही सब किछ बन रहे आए एक तों ही सब किछ मिट रहे आए और एक ही हर एकनू रोजी दे रहे आए हर एकनू तो एक विद्वान को रिष्दे बोल हन अकार, उकार, मकार ये जो ओवंकार है ये दे विज तिन अखर ने मैं फिर अर्ज करां त्यान दे नाल सुनना क्यों कि कथा त्यान मंग दी है जे ध्यान नहीं है सुन के भी नहीं सुन पाएं इतिन अखरादा जोड है अकार, उकार, मकार ओशक्ती जो अकार दे रही है ओशक्ती जो उपजीवी का दे रही है ओशक्ती जो मिटा रही है उसनों के दने मकार अकार, उकार, मकार, अर्द, बिंद, फुन, जान, तीनों के समुदाए से ओवंकार पचा कि गुरु नानुक साहिव माराज ने ओवंकार तो पहला एका रख दिता कि एक तो ही जनम, एक तो ही मरन, एक तो ही रोजी, एक दी ही सब खेड है, एक दी एक हैं, अनेक हैं, अनेक हैं, फिर एक हैं, खेल, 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 खेलन, अन्त को फिर एक उनों ओ एक किस्त्रा प्रापत होए ओदे नारे मिलन की में होए तो शाहिब कहने ने गुरु परसाद, गुरु दी किर्पा ते कई वारी में अर्द करना धन मिल्दा है प्रियास नाल पर धरम मिल्दा है प्रसाद नाल दोनेयां दे तमाम पदार्द कठे वंदे अन प्रियास नाल पर परमातमा मिल्दा है प्रसाद नाल, किर्पा नाल बाउत सुंदर मकान बनाया, बाउत सुंदर प्रियास नाल पर हिर्दे विच मंदर बन जावे ओ प्रियास नाल बन दाए ओपर साथ नाल बनदाए गुरुदी रहमत नाल ओव मंदर बनदाए तो मैं अर्द करड़े सी मनुख दी फित्रत है मंगन दी जे मंगन नाल मंग पूरी नहीं होई चोरी गीती ते फिर चोरी करण दे नाल गल नहीं बने जीवन और तबा होंदा गिया बरबाद होंदा गिया तो दनगुरु अर्जन देविसाए माराज इस पावन बौल देविच जगत नो अवदेश कर दे आना किस हाँ जाची किस आरादी जा साब को कीता हो सी जो जो दीसाए वड़ा वडेरा सो सोखा कूरल सी ते दानगुरु अर्जन देव साए माराज केंदेने मैंनो एक गल दसो जेड़ी मंगन दी जेड़ी मौल का मज़ोरी है मंगदा है पर मनुख मंगदा किस तो है मनुख मंगदा है किर्ट तो करते तो नहीं मंगदा किर्ट तो मंगदा है यह जितनी वी मखलूक है जितनी वी कुद्रत है यह करते दी बनाई होई है मैं अर्ज करा करता वड़ा है जा करते दी किर्ट वड़ी है आप जी ने कहना ग्याने जी करता वड़्डा है किरत वड़्डी नहीं है करता वड़्डा है मूर्ती कितनी भी सुन्दर होवे मूर्ती कारतों वड़्डी नहीं हो सकती कभीता कितनी भी गैरी होवे कभीतों वड़्डी नहीं हो सकती नहीं हो सकती पांडे कितने भी सुन्दर होन पर ठठी आरतों वड़े खूब सूरत सूजवान नहीं हो सकते स्रिष्टी कितनी भी स्यानी होवे पर करते तो स्यानी नहीं हो सकती करता स्याना है तो साहिब कहने किस हाँ जाची किस आरादी मैं किस दे अगे जाच ना करां मैं किस दे अगे अराद ना करां जदों सब किछ रब नहीं बनाया है रब नहीं बनाया क्योंकि आप जी किसे मनुख तो मंग देओ अपने दुख दे मनुख दे सामने खोल देओ मनुख अपने दुख अब जीदे सामने खोल देंदा है कहने ने तुम उस तो मंग जो किसे तो भी नहीं मंग दा तुम अपना दुखड़ा उसनों सुना जेदे जीवन विच कोई दुखड़ा नहीं है बाकी ता जितने भी ने जो जो दी से वडा वडे रा सो सो खाकू उरल सी जितने भी वडे वडे ने अखीर दे विच मिटी दे विच मिल जान देने खे हो जान देने मैंनों एक कलियाद है पच्छम दा विचार कोया ओ जिदों शम्शान गाटतों लंग रिया सी ते ओनों ठोकर लग दी है जदों ओ देख दा है कि सामने तना किसे मनुख दी खोपड़ी पई होई है खोपड़ी और शम्शान गाटते लिखिया सी एक कोई छोटे मोटे लोगां दा शम्शान गाट नहीं है ते वड़े वड़े बंदे दफनाए जान देने वड़े वड़े तो ओ फकीर कहनदा है जे वड़े वड़े बंदे दफनाए जान देने तो जरूर ऐ खोपड़ी किसे वड़े बंदे दी रही होएगी जरूर और अज ओही खोपड़ी ठोकरां खा रही है जेरी खोपड़ी कदे लोगानों कहन दी शेट उसी मेनू मठा टेको तुसी मेरे पैरां तेसे जिदा करो अज ओ खोपड़ी ठोकरां खा रही है तो केंदे ने उस फकीर ने खोपड़ी अपने कोली रख लई इस करके कि अपने मन नुँ हरवेले सुचेत कर दे रही है कि ऐ पुर्खा जो जो दीस है वड़ावडेरा सो सो खाकू रल सी निरपाओ निरंकार पावखंडना साब सुखनावनिद देशी साइब खंडने ओ जो प्रभू है निरभव है निरवैर भी है आलमादा करना है कि मनुखदे जीवन विच जे डर है तो अपने तो वड़े दा और जे किदरे वैर है किसे दे नाल ते गुस्ता की माफ शरीक आँदा अपने तो छोटे दा डर नहीं होंदा पर डर होंदा है अपने तो वड़े दा वैर शरीक आँदा गुरुपातिशा केंदे ने ऐ पुर्खा निर्भाव नो जबदिया जबदिया तूँ भी निर्भा होजा तां करके ओ परमात्मा जेदे घर दे विच सारे सुखने निदिया शिदिया ओ तेरी जोली दे विच पैन गिया तो ओदी इबादत कर फिर राहो दी पंक्ती विच गुरु पाथ्षा जी बख्षी श्यां करदे अन जी हार जी ओ तेरी दाती राजा मानस बपड़ा क्या सालाही क्या तिसका मोहताजा गुरु साहिब महराज दे बोलने के एक मनुख मनुख नो कितना कुछ दे सकदाए एक दिन कुछ दवेगा दूजे दिन दवेगा ते गुस्ता की माव तीजे दिन ता उसने कही देना है कि मैं सारी जन्दगी दा ठेका नीं ले आए और जे किता उसने मदद कीती भी है ते ठा ठा ते उदा इज़ार करदा है तेरी बेटी दा कार्ज सि मदद मैं ना करदा ते तेरा ओ समा उठाओ जाना सि तेरे पुत्तर दा व्यासी जे किदरे मैं मददगार ना होंदा तेरे पुतर दा व्या किवे होंदा तेरे जीवन विच बहुत बड़े दुखाए बहुत बड़े मददगार मैं ना होंदा तेरा कारज किवे होना सी मनुक थां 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 थे कहनदा है हर थांते कहनदा है हर वक्त कहनदा है पर एक प्रबूदी शर्ण विच आप जी बैठे हो कहनदाने सारी जिंदगी देंदा ही रहनदा है सारी जिंदगी देंदा दे लेंदे थक पाए जुगाव जुगंतर खाई काई सारी जिंदगी देंदा ही रहनदा है पर इसाहिब केंदे ने वड़ा दाता तिल ना तमाई इनना वड़ा दाता सब कुछ देके तिल जितनी तमानी रखदा तिल जितनी मगनी रखदा कि मैं तेनो कुछ दिता है तो भी मैंनू रहे है नहीं और ऐसे प्रभु नो चढ़के और एक मानस दे सामने की अर्जोई करिये मौता जी की कड़ी हो दी मानस दी मैं इस मानस शब्द दा अर्थ देखरिया सी ते एदी जे किदरे संदी विछेद करिये तक एदने मा जो अंकार दे नल बरिया हुया है मानस अंकार नल बरिया हुया है ते बुलेशा दा एक कलाम मैंनो चेते आ गया बुलेशा कहन रहा है कि मक्के गयां गल नईयों बन दी बामे साउसो जुम्मे पढ़ आईये त्यान दे नल सड़ना बस इतने जी गले दे अंदर मैं मिट गया क्योंकि ना था कुछ तो खुदा था कुछ ना होता तो खुदा होता डबोया मुझको होने ने ना होता मैं तो क्या होता मानस कह दे ने तुम गुरू दे कोल जा किसे मनुख दी मौता दी ना कट तुम गुरू दे चरना मिच जाके अर्दास कर इस्तना अर्दास कर गुरु साहिब उबदेश कर देहन रहाओ जिन हारते आया साब किश तिसका तिसकी पूख गवाई ऐसा तान दिया सुखदाते निखोट ना कब ही जाई साहिब गंदे ने जिन हर द्याया जिना ने हरी नुँ ध्या लिया जपना होर गल है ध्याना होर गल है भोजन बनाना होर गल है भोजन नुँ छकना होर गल है मैं आप जिनु अर्द करा भोजन ता त्यार कीता पर भोजन नु छक्या ही नहीं मनुख दी भुख नहीं मिटेगी मनुख दी भुख नहीं मिटे क्योंकि भोजन ही नहीं खाया और भोजन इस करके नहीं खाया कि भोजन बढ़िया इनी सी तो आलमादा कहना है कि रसना दे नाल जपना वाही गुरू वाहिगुरू रसना दे नाड वाहिगुरू दी धोन अलापणी और कना दे नाल इसनों सुनना ए एवेई हैं जिमें रसना दे नाड ता बोजन त्यार कीता और कना दे राही ए भजन रूपी बोजन छक लिया तो गुर्मुक प्यारे केंदेने कि पाठ्वी करना होवे तो रसना बोल दी होवे और कन सुन दे नाड शिम्रन भी कीता जावे रसना बोल दी होवे और कन सुन दे नाड केंदने प्रभू ने उसनों सब कुछ दे देता की कुछ देता केंदने ऐसा धन उसनों दे देता के कदे ओ खुटदा ही नहीं है सारी बोक भी मिट गई और जीवन दे विच ओ धन कदे खतम भी नहीं होंदा क्योंकि जे गवर्मताला करिये ते सडे कुल जेडा धन है वो वंडिया जा सकदा है वो खोया जा सकदा है लुटिया जा सकदा है पानी विच डुब सकदा है पर एको एक धन ऐसा है जो ना कदे डुबदा है ना कदे उसनों चोर चुरा सकदा है पर ओ धन के दे कोल है और नाम के दे कोल है और ये बारे साइब जी पावन बोल दे विच उवदेश कर दे हन जी अनन्द पया सुख सहज सुमाने साथ गुर मेल मेलाई साइब कर देने कि जी अनन दिन नाम जबदार में तेरे जीवन दे विच अनन्द बया सुख सहज समाए अनन्द बया कई दफा असे सुख नू अनन्द समझ लेंदे हैं पर गुश्ता की माफ सुख वखरे हन अनन्द बखराए जीवन दे विच सुख आउंदेने समा पाके चले जान देने जीवन दे विच दुख भी आउंदेने दुख भी चले जानदे मैंनो एक छोटा जया उदारन चेते आगिया मौके थे बादिशा कहने दा है एक संथ नो मैंनो एक ऐसी पंगती लिखके दवो जेते नाड उपंगती दुख भी ची भी कम आवे ते सुख भी ची भी कम आवे ते संत पुरिश केंदा है चंगा ए में पंक्ती तेनों लेके देना पर ए पंक्ती उदों खोलना उदों पढ़ना जदों जीवन दे विच अत्दा दुख आजाए अत्दा दुख और जां फिर जीवन दे विच अपावर सुख आजान जां फिर ए पंक्ती उदों पढ़ना ज़नों जीवन विच बहुत सुख आजान ते मालक दी की खेडवी एक वार ऐसा दुख आया ऐसा दुख आया ते ए राजा विचलित वो जानदा है कहन दा होन मैं की करा और फकीर ने संत ने जड़ी परची दित्ती सी लिखके जड़ा मैं एक खोल के देखाँ जड़ों वो परची खोल के देख़दा है उत्ते लिखिया है ए भी बीत जाएगा जान दे नल सुनना ए तेरे जीवन दे विच जड़ा दुख आया है ए दुख अज नहीं तां कल खतम हो जाएगा तुम परवाग न करी तुम गुरू तुम बेमुक न ओई वाकई कोजे दिन बाद वो दुख भी खतम हो जानदा है फिर सुखाँ दा परवाग दा है जीवन विच फिर अत दे सुखाँ देने ते फिर फकीर दी गल याद आगई परची खोल के देख लेना जे अत दे सुख होन तां भी परची खोल के देखना और वो परची खोल के देख़दा है ए भी बीत जानगे जदों दुख निकल गयने ते सुख भी खतम हो जानगे ते ए गल जेत तो साथ गेंद ने के अनन्द भया सुख सहज समाए। केंद ने सतगुर मेद मिलाई। सतगुरु ने ही मिलन कराया। सतगुरु ने ही अवरेश की था जेदे नाल जीवन विच ऐसा अनन्द आया। के सरेव खिडाऊ दी अवस्ता विच रहन दाया। चोवी घंटे खिडाऊ दी अवस्ता जी। मान नाम जप नाम अराद अन दिन नाम वखानी। उपदेश सोन साथ संतन का सब चूकी कान जमानी। दार्मिक दुनिया दे विच एक सवाल बहुत परचलिता है। केड़ा सवाल। अक्सर इस सवाल पुछ देने नाम के में जप ये। नाम की है नाम जप ये के में। ते फिर किसे ने कुछ करना है कि नाम ढाई अखर दाए गुस्ता की माफ। किसे ने करना नाम पंज शब्दां दाए। किसे ने कुछ करना किसे ने कुछ करना। जे दानगुरु गुरन सहिब दी गल करिये जो की जोतो रूप है। तो जितनी तफा नाम दाजिक्र आया है गुरु गुरन सहिब दे विच्च वो इशारा है एक ओ अंकारवल। एक है नाम ओदाए फिर ओदे नाम अनेक ने अनेक अनेकश। और सवाल एक है नाम जपिये के में तब कई वारी मैं अर्ज करना के मनुखनू जदों पुख लगी होवे रोम रोम दे विच्चों आवाज निकल दी है रोटी चाहिदी है बोजन चाहिदा है मनुखनू पुख लगी होबे रोम रोम दे विच्चू आवाज निकल दी है पाणी चाहिदा है फिर बुखे दे सामने रोटी रख दये तो गुस्ता की मँआफकेतररे पुछेगा नहीं किसेनू के मैं होन किसरा खामा रोटी कदे नहीं पुछदा, बुख लगी है पाणी दी प्यास लगी होवे पाणी सामने प्या होवे कदे किसे नो पुछेगा नहीं मैंनो दसों में पाणी किमें पीवा प्यास लगी है, पाणी पीन दा है, बुख लगी है, रोटी कान दा है और अफ्सूस दी गल है हैरानगी दी गल है कि मनुख पुछदा है कि मैं नाम किमें जपा हद दो गई ता अक्सर जदो बालुक अपनी मानों कह देंदा है तेरा बनाया बोजन स्वादला नहीं है ते मान कहन दी ये पुतर लगदा है ते तुम बारों खाके आया जान ते नूँ भुख नहीं है रोज मान दी हत्दा बनाया बोजन कहन दा है अज़े कहन दा है स्वाद नहीं है अज़े कहन दा है भुख नहीं है ते तुम खाके आया ते इसी तरह जदो नाम दी भुख होवे ता यकीनन मनना अंदरों रोम रोम चो निकल दाए वाहि गुरू वाहि गुरू वाहि गुरू वाहि गुरू क्योंकि भुख लगी वाई है तो सभु केंदे ने पुरू कह, मन नाम जप, नाम अराद, अंधन नाम वखानी, अवदेश सण, संतांदा, गुरू मुखांदा, केंदे ने सब चू की, जमा दी जडी, मार हुं दी, वार वार जमना, वार वार मरना, जम जम मरें, मरें फिर जमें, बाउत सजाए पया, जनम लेना, मरना, फिर जनम लेना, फिर मरना, कहने ने ए वार वार तेरा जिड़ा आवा गमन है, ए समापत तो वेगा, जदो तू नाम जप लवेगा, इस तरह गुरु साइब जी बख्शी शां कर दे गां जी, जिनकाओ किरपाल हुआ प्रभ मेरा, से लागे गुर की बाने, जिनकाओ किरपाल हुआ मेरा, ओ प्रभु, ओ मेरा मालक, ओ फिर गुरु दे चर्नादे नाल जुड जान दे ने, जिनकाओ किरपाल हुआ मेरा, ओ प्रभु, ओ मेरा मालक, ओ फिर गुरु दे चर्नादे नाल ज कई दफ़ा मैं जिक्र करना जो याद शबद है इसनो थोड़ा जिया अपने जैन विच ले लेना इस अखर नो ए दो अखर ने जिनादा एक शबद बने आए याद जदों वार वार किसे नो याद करिये ओ ते नार नजदी की वद दिये और जदों किसे नो बोल जाईए ते ओ साड़े तो दूर हो जानदा है ते कई दफ़ा लोग कह दें देने तो तसे नो इसानो याद कर दा ही नहीं नेड़ता खातम हो गई वार वार जदों से याद कर देया ए याद शबद इसनो पुठा पढ़के देखो मैं फिर अर्ज करां जहन दे विच ए शबद ले आओ याद अगर जदों निरंकार दे दर ते पहुंच दिये रोज सिमरन कर देया रोज पाठ कर देया ए याद जदों निरंकार दे चरना ते पहुंच दिये ए फिर शबद मुड़के साड़े को लांदा है और दयादा रूप तारण करके आंदा है क्योंकि याद नूजे पुठा पढ़ांगे ते बनदा है दया गुरु दी शर्न सनो नसीब हो गई ओ दी रहमत साड़े ते हो गई अगां गुरु सहीब दे बोल की केंदे ने जी कीमत कौन करै प्रब तेरी तू सर्ब जियाँ दया आला सहीब केंदे ने के तू सारी आते रहमता करदा है दयाल पुरुष है बहुत वड़ा दया लू कितना वड़ा दया लू के मनुक सारा जीवन गुना करदा है पर निरंकार दे चर्ना विच फिर अर्ज करदा है ते गुस्ता की माफ एक वार भी नहीं पुछड़ा के तू गुना की देने मैं जेकर आप जी दा त्यान दन गुर गोविन सिंग माराज वल ले जावा तो बाद दुर शा कहन दा है बाही नदलाल नो कि पिताद और आज मैंनो किस तरह हांसल हो सकता है बाही नदलाल जी कहन लगे गुर गोविन सिंग माराज दे कोल चलो ते कहन देने जदो दान गुर गोविन सिंग माराज दे कोल जाके अर्द कर देने कि मैंनों पिता दो राज चायदा है तो गूरु गूबिन सिंग माराज केंदाने चंगा ठीक तेरी असी मदद करांगे तो यह बाद 수 शा फिर केंदा है बाइण दलालन कि दानुगू गूबिन सिंग माराज दे पितानों मेरे पिता ने शहीद कराया बचिया नो शहीद कराया अनन सेवक सिंग शहीद होए और गुर्गोबिन सिंग माराज ने एक वार भी मैंनो ए नहीं किया कि तेरे पिता ने इतने गुनाँ की तेने तेसी तेरे मदद नहीं करांगे एक वार भी नहीं किया भाई नंदलाल केंड लगे कि ओ सरब जियां दयाला ओ सारियां ते रह्मता कर देने ओ दयाल पुरुशने ते अगां ते बौल की कर देने साब किश कीता तेरा वरते क्या हम बाल गुपाला केंड लगे इतनी अर्ज करिया कर ऐ प्रभू मैं छोटा जिया बच्चां बाल गुपाला इस तो भाव है याना मैंनो कुझ नहीं आंदा मैंनो कुझ नहीं आंदा केंड ने जेडा मनु को केंड़ा है मैंनो कुझ भी नहीं आंदा केंड ने बस मंजले मक्सूद ते होई पांचदा है सुकरात कहनदा सी कि जदों में बच्चियां दी मैं फिल विच बैठदा सी मैं कहनदा सी मैंनों सब कच्छांदा है सब कच्छांदा है मैं जवाना दी मैं फिल विच बैठना शुरू कीता मैं किया ऐसा कुछ है जो हाले मेरे पकड़ विच नहीं आया है नहीं आया है फिर मैं बुजुर्गान दी संगत विच बैठा तो मैं फिर एलानिया में गल कह देती मैंने कुछ भी नहीं आनदा कुछ भी नहीं आनदा जाना तो इतना जाना के कुछ भी नहीं जानते कुछ भी नहीं जानते केंदे ने जे मनुक दी फित्रत इस्तरों दी हो जावे ऐ प्रभू असी तेरे छोटे जी बच्चे यां ते फिर की कुछ प्रापत होंदा है साहिब जी बानी देविच बक्षी श्यां कर दे हन जी राख ले हो नानक जान तुमरा ज्यों पिता पूत किर पाला साहिब केंदे ने एक बहुत वड़ा रिस्ता है पिता दा ते पुत्तर दा पुत्तर ने कितने भी गुना कीते ओन पर जदों ओ अपने पिता नूं केंदा है ऐ गुर्दे पिता में वापिस आना चन्दा घर तो पिता की केंदा है एक छोटी जी गल कहके कथा दी समाप्ती वला उने है पुत्तर विगडिया होया किसे मुल्क विच जान दा है और जदों बहुत दुखी होन दा है ते अपने पिता नूं चिठी लिख दा है ऐ गुर्दे पिता में घर आना चान्दा हूँ कि आप जी मैंनों परवान करोगे कबूल करोगे जे हाँ जे आप जी दी सहमती होवे तो आप जी एक कम करना मैं जिस रेल गड़ी विच बैठके आँँगा और अपने शेहर दा जिटा रेलवेश टीशन है इत्थे कपड़ा बंद है ना सफेद तब मैं समन जाओंगा कि गुर्देश पéta दी सहमती है जी नहीं ते फिर मैं निकल जाओंगा पिता की करदा है सारा प्लेट फारम ही वाइट करदेंदा है सारा प्लेट फारम और इस करके किदरे मेरे उस पुतर नू ओ छोटा जिया कपड़ा नादिसे और किदरे निकल ना जाए ते मेरे पुतर नो दूरों ही पता लगे कि मेरे पिता दी सहमती है ते उसे तरह मैं अर्द करां आपजी गुरू दे कोल आ गए गुरू दी सहमती है आपजी दे सारे गुना बक्षे गए आओ करो किर्पा अखीर विच्च पंक्तियां पढ़के पे कथा दी सवापती करियर जी साब किश कीता तेरा परते क्या हम बाल गुपाला राख ले हु नानक जान तुमरा जों पिता पूत किर्पाला सार यांदा बहुत बहुत तनवाद सिंग साब गयाने जगतार सिंगी दावी तनवाद पुला चुपकांदी खेमा वाई गुरू जी का खाल साब वाई गुरू जी की